आ, आप सब लोगों को एक बार फिर नमस्कार। आज आज का जो वीडियो है आ, मैं एक पर्टिकुलर एज ग्रुप को लेके बना रहा हूँ। ये फिटनेस के बारे में ही है और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है जो कि मैं इसमें जो भी इंफॉर्मेशन दूंगा। मेरी पास्ट 20 साल की फिटनेस लाइफ और फिटनेस एक्सपीरियंस का मैं आपको ये शेयर करूँगा वीडियो में, और कि फिटनेस का इम्पोर्टेंस क्या है हम लोगों के लिए जो लोग 35 या 40 साल से ऊपर हैं। देखो, सबसे इम्पोर्टेंट है फिटनेस के बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, जैसे स्पीड, स्ट्रेंथ, एंड्योरेंस, फ्लेक्सिबिलिटी और सो ऑन। ठीक है, ज़्यादा मैं डीप नहीं जाऊंगा। Speed, strength, endurance, flexibility and so on. Age के साथ आपकी स्ट्रेंथ में कमी आ सकती है कुछ परसेंट, फ्लेक्सिबिलिटी में कमी नहीं आती है। एंड्योरेंस आपके फिटनेस लेवल के हिसाब से आप बेस्ट एंड्योरेंस को मेंटेन कर सकते हो या उस एंड्योरेंस पे सस्टेन कर सकते हो। कि लेट से कोई भी एक्टिविटी, जैसे जब आप 25 या 20 इयर्स के आप होंगे, आप एक अपनी पेस पे और उसको फास्ट करने में मतलब आप पॉसिबल या सक्षम रहे होंगे। लेकिन एक पर्टिकुलर एज बीतने के बाद क्या होता है कि मतलब हम लोग, हमारा थोड़ा सा जो बॉडी के सिस्टम्स हैं वो डीजनरेट होते हैं। मतलब ये नहीं कहता कि फेल होते हैं या, या हम लोग बुजुर्ग होते हैं, वो डी मतलब डी जनरेट जनरेट होने लगते हैं। मतलब हमको उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करना है। और स्पेशली मतलब अगर मैं यही बोलूँगा यंगस्टर से लेके चलता हूँ कि अगर आप 15, 16, 17 ईयर्स की एज से आप स्टार्ट करते हैं तो आपको इस एक्टिविटी को कंटिन्यू रखना चाहिए, ताकि आपकी आगे आने वाली जो लाइफ है, जब आप 35 क्रॉस करेंगे तो आपकी जो पहले की हुई मेहनत है, जब आप 20, 21, 22 साल के थे, वो आपको आगे काम आने वाली है। इसका सेट एग्जांपल मैं खुद देता हूँ कि मैं मेरी खुद की एज 47 इयर्स है, मैं हूँ 47 प्लस ही समझ लीजिए। मैं अपने टाइम में अच्छी फिटनेस किया करता था और स्प्रिंटर था। मैंने हॉकी खेली पाँच साल और बहुत अच्छी मेहनत करी और वो चीज़ मुझे आगे तक भी लेके आ रही है। मेरी फिटनेस को आ, मैं आगे मतलब सस्टेन कर पाने में मतलब मैं अभी तक मतलब काबिल हूँ। तो बात करते हैं हम 40 साल या 35 साल से ऊपर के फीमेल्स या मेल्स के लिए। हम ये सोचते हैं कि हमारी एज ज़्यादा बढ़ गई है और हम मतलब हम ये एक्टिविटी नहीं कर सकते। देखो, एक्सरसाइज के लिए कोई एज नहीं होती है। जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो जब भी आप स्टार्ट करेंगे, मैं ये नहीं कह रहा कि यार आपने ट्वेंटी ईयर्स की एज में आपने एक्सरसाइज नहीं करी है या सिक्सटीन, जब भी, तो ऐसा नहीं है कि अगर आपने पहले नहीं करी तो आप आज स्टार्ट नहीं कर सकते, आपको आज स्टार्ट करनी चाहिए।
दूसरी बात, अगर आपने अपनी पहली लाइफ में अगर आप एक्सरसाइज करते रहे हैं, फिटनेस करते रहे हैं और आपने अच्छा वेट लिफ्ट किया हुआ है, आपने अच्छा ट्रेनिंग किया हुआ है, वो आपका अपना लेवल था। लेकिन आज अगर उस लेवल को कंटिन्यू कर रहे हो, मतलब उसी चीज़ को आप कंटिन्यू कर रहे हो, तो आज का लेवल आपका अलग लेवल है। आप तो उसको सस्टेन कर रहे हो, आप उसको कंटिन्यू कर रहे हो। कमी कहाँ पे आएगी? स्ट्रेंथ में कमी आएगी, मैंने पहले बताया, फ्लेक्सिबिलिटी में कोई कमी नहीं है, एंड्योरेंस में कोई कमी नहीं है। कितनी भी मेहनत आपने पहले करी हो, कितना भी जिम आपने किया हो, स्ट्रेंथ देखो, मतलब मैं बीइंग ए फिटनेस मतलब एक्सपर्ट या फिटनेस फिटनेस एंथुसियास्ट, मैं ये कह सकता हूँ कि कितनी भी मेहनत आपने पहले की हो, 40 साल 35 साल की उम्र के बाद आपसे ये पूछा जाएगा कि आपका हार्ट कितना स्ट्रांग है। ये कोई नहीं पूछेगा कि आपने अपने टाइम में 100 केजी का बेंच लगाया, 200 केजी का, 150 केजी का आपने स्क्वाट लगाया, डेड लिफ्ट लगाया, सो ऑन कुछ भी। पर आपका हार्ट कितना एफिशिएंट है ये आपसे पूछा जाएगा कि जब आप 40-45 को क्रॉस करोगे। क्योंकि क्या होता है कि हम सोचते हैं कि बोल हमसे होगा नहीं, हम करते नहीं हैं। जब हम करते नहीं हैं तो हम स्टार्ट भी नहीं करते। जब हम सोचते ही नहीं तो स्टार्ट कैसे करेंगे? तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप प्लीज़ ये मत सोचिए कि मैं नहीं कर सकता या मेरे लिए पॉसिबल नहीं है या ये तो यंगस्टर्स कर सकते हैं, ये मेरी एज नहीं है। आप ये मत सोचिए, आप ये सोचिए कि अब से मैंने, let's say मैं थर्टी फाइव फोर्टी ईयर्स का मैं हूँ, अब से मैंने अपनी एक्सरसाइज को कंटिन्यू करना है जब तक कि मैं ज़िंदा हूँ। किसी भी एज लेवल पे आप हैं, किसी भी एज में हैं, आपका जो वर्कआउट का पैटर्न है वो उस हिसाब से, उस परसेंटेज से आप सेट कर सकते हैं। हम ये नहीं कह रहे कि आप फास्ट कीजिए, आप स्लो कीजिए, अपने हिसाब से आप कीजिए। अब ये ड्यूरेशन है, let's say कि मैं आप बात करता हूँ एंड्योरेंस की, ज़्यादा वीडियो को लंबा हम नहीं करेंगे। आप अगर वॉक करते हैं, देखो आप कहते हैं कि मैं 10 साल से वॉक कर रहा हूँ, तो वो आपका डेली रूटीन हो गया है, ठीक है। आप उसको चेंज कीजिए, आप जितना भी वॉक कर रहे हैं, 10 साल से कर रहे हैं, 15 साल से कर रहे हैं, लेकिन उसमें आपने एक सेट इंटेंसिटी आपने रखी है जो कि आप उस इंटेंसिटी को ब्रेक नहीं कर रहे हो। आप रैंडम वर्कआउट करो, एक दिन आप स्लो वॉक करो, एक दिन आप ब्रिस्क वॉक करो, एक दिन आप जिस भी स्पीड पे वॉक कर रहे हो उसी स्पीड पे जॉग करो। ये मैं बात कर रहा हूँ एंड्योरेंस की। जिस स्पीड पे आप वॉक कर रहे हो उसी स्पीड पे आप जॉग करो, तो क्या होगा कि आपका जो थोड़ा एफर्ट है वॉकिंग स्पीड पे ही आपका एफर्ट हल्का सा बढ़ेगा, जो कि आपकी हार्ट के लिए अच्छा होने वाला है। और हार्ट की एफिशिएंसी पे पूरी बॉडी, पूरी बॉडी के सिस्टम्स निर्भर करते हैं। अगर आपकी हार्ट की एफिशिएंसी अच्छी है तो आपकी पूरी बॉडी का सिस्टम सारे अच्छे काम करेंगे। तो मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप पहले आप टाइम चूज़ कीजिए, अगर आपके पास टाइम है, मॉर्निंग में टाइम नहीं है आप इवनिंग में जाइए, इवनिंग में टाइम नहीं है आप मॉर्निंग में जाइए। अगर आपको लगता है कि मॉर्निंग इवनिंग दोनों में टाइम नहीं है तो आप कोशिश कीजिए अपने अपने रूफ टॉप पे, अपने घर के अंदर, कहीं घर के पास जो पार्क है, आप कुछ ना कुछ कार्डियो करिए, और जिसका ड्यूरेशन की कम से कम 40 मिनट से ऊपर होना चाहिए, 40 मिनट से नीचे का ड्यूरेशन नहीं होना चाहिए। अगर आप अच्छा रिजल्ट चाहते हैं कि मतलब आपकी बॉडी, मतलब आपको लंबी लाइफ मिले और आप तंदुरुस्त बॉडी आपकी हो, तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप 45 अबव 55 मिनट्स या वन आवर तक कम से कम 40, ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटे तक का आप वर्कआउट करो। आप अगर ये सोच रहे हैं कि आप 25 मिनट का वर्कआउट कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से आप 25 मिनट का वॉक कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से 25 मिनट सिर्फ वार्म अप है। मतलब मैं मैं ये इस चीज़ को वो नहीं प्रूव नहीं करता, ना करना चाहता हूँ, बट मेरे हिसाब से जब जब भी आपकी बॉडी के जो इंटरनल सिस्टम्स हैं, जब आपको अंदर से गर्मी लगनी स्टार्ट हो, अंदर से हीट जनरेट हो, जिस भी टाइम पे 10 मिनट पे 15 मिनट पे, उस तब आप समझिए कि आपकी बॉडी वार्म हुई है। उसके बाद का जो वर्कआउट है, let's say कि वो अगर आपने 20 मिनट किया है और उसके बाद अगर आपने आधा घंटा और खींचा है, आपने 50 मिनट्स टोटल किया है, तो ये आपका 50 मिनट्स का वर्कआउट हुआ टोटल, जिसमें कि हाफ एन आवर का जो प्रॉपर वर्कआउट है वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। पहला वाला सिर्फ वार्म अप था। आप अगर 20-25 मिनट का कर रहे हैं तो प्लीज़ आप उसको, उस ड्यूरेशन को एक्सटेंड करके आधा घंटा और बढ़ाइए। अगर आपको लगता है नहीं एकदम से मैं नहीं बढ़ा सकता या सकती, तो आप उसको 15 मिनट, 20-25 दिन के बाद उसको 20 मिनट कीजिए, महीने के बाद उसको 30 मिनट कीजिए और उसको कंटिन्यू कीजिए। दूसरी बात रही इंटेंसिटी की। इंटेंसिटी क्या मतलब होती है कि आप किसी भी चीज़ को अगर आप फास्ट करते हैं तो आप उसको इंटेंसिटी कहते हैं। मतलब जैसे आप वॉक करते हैं तो फास्ट वॉक कर रहे हैं तो आप इंटेंस वॉक कर रहे हैं, इंटेंसिटी बढ़ा दिया आपने, एक लेमन वर्ड मैं यूज़ करता हूँ। दूसरी बात, अगर आप एफर्ट कर रहे हैं, let's say कि आपने जॉग किया और आपको सांस चढ़ रही है, तो आप क्या कीजिए, आप वॉक कीजिए। जब आप वॉक कर रहे हैं तो क्या होगा, आपका जो पल्स है वो नीचे आएगा और आपको रिकवरी होगी, आपको लगेगा कि हाँ अब मैं दोबारा करने में सक्षम हूँ। आप जैसे ही आपको लगे कि आपकी ब्रेथ नीचे आ गई है, आपकी सांस नीचे आ गई है, आपका पल्स नीचे आ गया है, there and then दोबारा स्टार्ट कीजिए आप। और जो ये इंटेंसिटी यानी वर्कआउट का फेज है और जो बीच का फेज है, जो रेस्ट फेज है, उसको कहते हैं हम डेंसिटी। ठीक है, तो इंटेंसिटी, डेंसिटी और इंटेंसिटी, दोबारा इंटेंसिटी, जब दोबारा आप स्टार्ट करेंगे तो दोबारा इंटेंसिटी काउंट होगी, इंटेंसिटी काउंट होगी। तो जो डेंसिटी है वो रेस्ट फेज है, ताकि आप नेक्स्ट फेज के लिए दोबारा रेडी हो जाओ।
तो मैं ये कहूँगा कि अगर आपको एंड्योरेंस इंप्रूव करनी है तो आप इंटेंसिटी को थोड़ा बढ़ाइए अपने एज लेवल के हिसाब से। मैं ये नहीं कह रहा आप एकदम फास्ट करिए, एकदम से फास्ट भागिए, ऐसा नहीं। जैसा आपको बॉडी अलाउ करे कि आपको नॉर्मल जो भी आपकी वर्कआउट कंडीशंस हैं, जो वर्कआउट पोजीशंस है, उससे आप हल्का सा फास्ट चलेंगे। और जो डेंसिटी है, पहले क्या होगा आपका डेंसिटी, लेट्स से कि आपको दो मिनट में या एक मिनट में आपको रेस्ट लेना पड़ेगा, आप एक मिनट से पहले रिकवरी ले ही नहीं पाएंगे अगर आप नए हैं तो। हो सकता है किसी को डेढ़ मिनट हो, किसी को दो मिनट हो, किसी को तीस सेकंड भी हो। तो जितना टाइम आप डेंसिटी में कम करेंगे, लेट्स से जो आप रेस्ट फेज आप कम करेंगे और दोबारा उसको वर्कआउट को स्टार्ट करेंगे, इंटेंसिटी को, वर्कआउट फेज को, आपकी एंड्योरेंस जल्दी डेवलप होगी। यानी आपका जितना रेस्ट फेज कम होता जाएगा उतनी एंड्योरेंस आपकी बढ़ती जाएगी। रैंडम में मैंने आपको बोला वॉक कीजिए, ब्रिस्क वॉक कीजिए, किसी दिन आप आ, ट्रेल ट्रेल पे कर सकते हैं, जैसे कभी जैसे जैसे पार्क है, कहीं पे अप है, कहीं पे डाउन है, कहीं पे अप है, कहीं पे डाउन है, कहीं पे एकदम से नीचे है, कहीं पे हल्का सा आ, इस तरीके से है, मतलब मतलब आपको कहीं रॉक्स हैं, कहीं कुछ है। जैसे इस पार्क में ऐसा कुछ बहुत कुछ है। ये नेहरू पार्क है, मैं इस पार्क में हर संडे को आता हूँ और वीडियो शूट करता हूँ। इसको कहते हैं हम ट्रेल रनिंग, ठीक है। और आप इस टाइप का वर्कआउट आप कीजिए। और अगर कोई पॉसिबिलिटी, अगर आप साइकिलिंग कर सकते हैं, साइकिलिंग बहुत अच्छी एक्टिविटी है, स्विमिंग बहुत अच्छी एक्टिविटी है। स्विमिंग एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें कि आप पूरा आप वाटर वाटर आपके पूरे बॉडी के अगेंस्ट जितने भी वर्कआउट वर्किंग मसल्स हैं, सिस्टम्स हैं, सारे सिस्टम्स वाटर रेजिस्टेंस के अगेंस्ट काम करते हैं। बहुत अच्छी एक्टिविटी है स्विमिंग, साइकिलिंग बहुत अच्छी एक्टिविटी है। बाकी रनिंग, जंपिंग और वॉकिंग जिंदगी में याद रखना, ये रनिंग, जंपिंग और वॉकिंग जो सा है फंडामेंटल मूवमेंट्स है जो कि भगवान ने हमको दिए हुए हैं, ठीक है। आप जंप ना कीजिए, कोई बात नहीं, वॉक तो कर सकते हैं, जॉग भी कर सकते हैं स्लो पेस पे। इस चीज़ को कभी मत छोड़िए। और आप मेरी बात को विश्वास कीजिए, मेरी बात पे आप बहुत ज़रूरी बात बोल रहा हूँ मैं, आप इस चीज़ को आगे अपनी लाइफ में स्टार्ट कीजिए, सोचिए मत, रिजल्ट्स आपको ज़रूर आएंगे। और कभी भी ये मत सोचना कि अगर मैं हेल्दी हूँ तो मैं पतला क्यों नहीं हूँ, आपको ये नहीं सोचना है, आपको एक्सरसाइज को स्टार्ट करना है और जो चीज़ें मैंने पहले बताई हैं उसको फॉलो करना है। I hope hope आपको कि ये वीडियो पसंद आया होगा। स्पेशली मैं मतलब थर्टी फाइव ईयर्स से लेके फिफ्टी ईयर्स, सिक्सटी ईयर्स तक के लिए, मैं सेवेंटी ईयर्स तक के लिए भी ये वीडियो बना रहा हूँ मैं। आप इसको प्लीज़ फॉलो कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कुछ भी व्यू अगर आप लिखना चाहते हैं आप कमेंट में लिखिए। और I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। शुक्रिया।